बहुत ही प्यारे में दे आर्थी हो स्वागतेक वार्फेर तो आड़ा तो आड़ा अपने इस एजुकेशन और यूट्यूब चैनल ते अज दी वीडियो च गल करांगे जमात आठमी देली जो तो आड़ा फाइनल पक्का पेपर होएगा इंगली शिदा ओस दे पेपर दे स लाज ओना किन्ना कसाना थे ना तो देंगा अज इस पर चाँ पर द पांस ट्रक्चर देख दिया सब तो पहला देखो सेक्षिन एदी विच ता डेकोल है रीडिंग कंप्रियेंशन इपंदरा नंबर दागा वाट फिफ्टिन मार्क्स दा बहुत इजी आगे पंदरा प्रेक्टिस करके यह सानी नहीं सकते हो एगा अंसीन पासेश्पाइशन पॉष्ट इयांगे फाइम मार्स दे थर्ड डाइलोग और conversation conversation जा फिर dialogue दे विच्चो था नूँ पांज कोशन पुछ जानेंगे एवी अपने कोड़ होनेंगे 5 marks दे मतल एवाड़ा एडा section A अपने कोड़ किन्ने अंका न होएगा 15 marks दा section B होएगा बेटा अपने कोड़ लिट्रेच्चर दा ये अपने कोड़ होएगा 25 marks दा पच्ची अंका दा ये दे विच्चो देखो फास्ट एडा क्वेस्टन हैगा पर दे विच्चो चोथा section B दे विच्चो पहला short answer type questions any three out of five ठीक है एपने कोड़ है दो दो अंका दे question उनगे छे नंबर दे पांच क्वेस्टन ता नू दित्ते जानगे बहुत चोटे तरह ने तिनन तुसी करने होनगे next give meaning of words in Hindi Punjabi any four out of six छे ता नू जो तो डे lesson दे स्टार्टिंग दे विच्चा इंग्लिश तो अपा पंजाबी बड़े word meaning ने ओ ता नू होनगे छे दिते यानगे तुसी चार करने होनगे हारी एक अंक दा होएगा चार अंक दा अपने कोड़ ए बाड़ा question है fill in the blanks true false from back exercise of a lesson of text book ए त्री होनगे खाली था में हो सकते याने सही गलत हो सकते याने जो lesson दे बैक साइड थे ने अब्यास दे विच्चा तेन नमबर दे होनगे make sentence एनि four out of six छे ता नू छोटे छोटे एड़े अपने इकड़ वर्ड देती जानगे उनना नू तुसी based on strands of point any two out of three sentences दे विच्चों तेन्न question पुछे जानगे विच्चों कोई दो करने होनगे यह अपने कोड़ होनगे बैटा four marks दे एक question दो अंकान दे होगे question based on points any two out of three points दे विच्चों तेन्न question पुछे जानगे तुसी दो करने होनगे four marks दे अपने कोड़ यह होनगे जानगे section b है जानगे अपने कोड़ टोटल 25 marks दा होएगा section c दे विच अपने कोड़ होएगा vocabulary grammar translation and composition यह अपने कोड़ होएगा बैटा 40 marks दा सब तो बड़ा portion अपना है vocabulary होएगे six marks दी do as directed grammar होएगी 12 marks दी letter application writing with internal choice दो आनगे करना होएगा six marks दी paragraph story writing इनना दे विच भी internal choice होएगी जाँ होएगी यह अपने कोड़ होएगा four marks दा dialogue writing notice newspaper headline any two with internal choice दी इनना तिनना दे विचो दो को चे आनगे करना होएगा three marks दा translation from English to Punjabi Hindi any two sentence out of three तिनना दे विचो दो दी translation करने होएगी यह अपने कोड़ टू मार्स दा हो दो अपने कोड़ दो अंका दा two marks दाएगा good head writing दे लिए five marks दे बिल्कुल easy ने भी पांजंक सारे तुसी ले सकते होगे जगर तुसी पेपर नो साफ साफ ते वधिया टंग देनान हाल कर देंगे ठीक है तोड़ा paper दा pattern नविटा जड़ा किता नूपे final paper दे लिए आएगा बिल्कुल easy है दे बिचो पास होना देखो पंदरा अंका दे अपने कोड़ comprehension पैसेज ने थोड़ी जी practice करन तो बादे तुसी कर सकते होगे पच्ची अंका दे बिचो जड़े question है कि बिल्कुल easy है तुसी कर सकते होगे vocabulary दे बिचो अपने कोड letter है गे story है गी translation है ठीक है यह बिल्कुल easy का मैंगा जिननल तुसी याद करनो प्रांत पेपर नो साफ वदिया लिखके असानी ने इस पेपर दे बिचो पास हो सकते है बस एक कोई है अपने इस पेपर दे ली वदिया पढ़ना गा वदिया तियारी करनी है प्रैक्टिस करनी है ठीक है बिटा ओके ठैंक झते हैं